नमस्कार दोस्तों, Mamta ki rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ mushroom curry. Mushroom curry बनाना बहुत ही आसान है और सभी बनाते हैं इसे, पर आज जो मेरा तरीका है बिल्कुल डिफरेंट है। आप इस तरीके से एक बार mushroom curry बनाइएगा, आपको बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। ये मैंने मटर लिया है, प्याज ली है बारीक कटी हुई और टमाटर लिया है। उसके बाद मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट ले लिया है, तीन से चार हरी मिर्चें कट करके ले ली हैं और यहाँ पे मैंने 250 ग्राम मशरूम लिया है। मशरूम को अच्छे से वॉश कर लिया है और मशरूम को इस तरीके से कट कर लेते हैं। यहाँ पे सारा मशरूम कट करके मैंने तैयार कर लिया है। तो अब चलते हैं आगे के प्रोसेस में और इस सब्जी में डालने के लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। एक बाउल ले लिया है, इसमें डाल देंगे एक से डेढ़ चम्मच धनिए का पाउडर। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ चम्मच धनिए का पाउडर लिया है। उसके बाद थोड़ा सा हल्दी लिया है। इसके बाद मैंने लिया है आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच ही मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ली है। और अब मैं ले लूँगी आधा चम्मच से थोड़ा सा कम काली मिर्च का पाउडर। मशरूम में काली मिर्च बहुत ही टेस्टी लगती है, इसलिए मैंने काली मिर्च का पाउडर डाला है। अब मैंने रख लिया है फ्राइंग पैन गैस पे और यहाँ पे डाल देते हैं सरसों का तेल। यहाँ पे मैंने थ्री टेबल स्पून सरसों का तेल डाला है। तेल थोड़ा सा ज़्यादा डाला है, पर आप अगर तेल कम पसंद करते हैं तो थोड़ा कम भी डाल सकते हैं। तेल के गर्म होते ही मैंने डाल दिया है जीरा और उसके बाद दो दालचीनी स्टिक डाली है, एक पिंच हींग डाली है। और अब देखिए सब्जी को मैं किस तरीके से बनाती हूँ, बिल्कुल डिफरेंट तरीका है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने प्याज डाल दिया है। प्याज डालने के बाद मैं हरी मिर्च डाल देती हूँ और इसके बाद हम डाल देते हैं अदरक और लहसुन का पेस्ट। यहाँ पे कोई भी चीज़ें हमें भूनने की ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद मैं टमाटर डाल देती हूँ। तीन बड़े साइज़ का टमाटर कटा हुआ है और सारी चीज़ें मैंने रफली काटी हुई हैं। इसके बाद मैंने मटर डाल दिया है और आपको रुकना नहीं है, सारी चीज़ें आपको एक साथ ही डालते जाना है। इसके बाद मैंने डाला है ये सारा मसाला जो मैंने पहले बताया था, तैयार करके रखा हुआ था। और अब मैं इन्हें भूनूंगी नहीं, बस एक बार मिक्स करूंगी ताकि जो मसाले हैं वो अच्छे से सब्जी में मिक्स हो जाएं। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे आज जो हम mushroom curry बना रहे हैं उसको मैंने भुना बिल्कुल नहीं है, बस सारी चीज़ों को अच्छे से यहाँ पे मिक्स करूँगी। तो ये जो मसाले हैं और ये जो मटर और प्याज, टमाटर, अदरक लहसुन का पेस्ट, हरी मिर्च, सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो, हो गई हैं, आप देख पा रहे होंगे। तो सारी चीज़ों को मैंने मिक्स कर लिया है और मिक्स करने के बाद ही मैं डाल दूंगी इसमें मशरूम।
यहाँ पे मशरूम डाल दिया है मैंने और मशरूम डालने के बाद मैं डाल देती हूँ नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा कम या थोड़ा सा ज़्यादा ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक टीस्पून नमक लिया है और अब नमक डालने के बाद सारी चीज़ों को मिक्स करूँगी। मैं इन्हें भून बिल्कुल नहीं रही हूँ, बस इन्हें सारी चीज़ों को मिक्स कर दे रही हूँ इस तरीके से। तो यहाँ पे देखिए मैंने मशरूम को भी सारे मसालों में और ये जो सब्जियाँ हैं उनमें सारी चीज़ों में मिक्स कर लिया है और मशरूम भी हमारा मिक्स होके तैयार है। तो मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा पानी और सब्जी बिल्कुल लाजवाब बन के तैयार होगी। आप एक बार बनाएंगे तो इस तरीके की सब्जी आप बार बार बनाएंगे। तो ये देखिए सारी चीज़ें हमने मिक्स कर दिए है, मैंने भुना बिल्कुल नहीं है। और अब मैं ऐड करूँगी इसमें पानी। तो यहाँ पे मैं एक गिलास पानी इसमें डालूँगी। और यहाँ पे देखिए सारी चीज़ें हमने मिक्स कर ली है। तो अब मैं डाल दूँगी इसमें एक से डेढ़ गिलास पानी। तो मैंने यहाँ टोटल डेढ़ गिलास पानी डाला हुआ है और अब इसे अच्छे से एक बार चला लेते हैं ताकि ये जो पानी है वो अच्छे से मिक्स हो जाए इसमें। आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, सब्जी बहुत ही लाजवाब बनेगी। आप इस तरीके से सब्जी ज़रूर बनाइएगा, सबको बहुत पसंद आएगी। तो पानी मिलाने के बाद मैं टोटल डेढ़ गिलास पानी डालने के बाद मैंने इसे ढक दिया है और मीडियम टू हाई फ्लेम पे मैं इसे 25 मिनट तक इसी तरीके से पकने दूंगी। सब्जी में बहुत ही अच्छा कलर आया है क्योंकि मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ऐड किया है। मैंने ऐसे सिंपल जो तीखी लाल मिर्च होती है बिल्कुल नहीं डाली है क्योंकि मैंने हरी मिर्च डाली थी। तो हरी मिर्च का तीखा ही बहुत हो गया है सब्जी के लिए। आप अगर ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं तीखा वाला। और 25 मिनट के बाद मैं एक बार इस सब्जी को खोल के देख लेती हूँ और आप देख पा रहे होंगे कि कितनी लाजवाब सब्जी दिख रही है और कितनी अच्छी बनी हुई है। और जो हमने पानी डाला था वो अच्छे से मिक्स हो चुका है और ये सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है। यकीन मानिए आप एक बार बनाएंगे तो बार बार इस तरीके की सब्जी ज़रूर बनाएंगे। मैंने इसे फिर से थोड़ी देर के लिए यानी चार मिनट के लिए ढका था और फिर से खोल के चेक कर लेते हैं। इस सब्जी को बनने में टोटल 30 मिनट का टाइम लगता है। तो ये देखिए, और अब हम एक बार और ढकेंगे बस एक मिनट के लिए और इसे फिर हटा लेते हैं ढक्कन को। सब्जी बन के तैयार है। एक बार चला लेते हैं, आपको मैं दिखा रही हूँ। आप इस सब्जी को पूड़ी, पराठे, चपाती या फिर चावल के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी है। और अब हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे, ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। मेरी ये mushroom curry की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई रेसिपी में। बाय बाय दोस्तों।